हेलो एवरीवन वेल्कम पेक टो मा यूटुब चेनल नर्सिंग नॉट्स और आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो आपके एक्जाम में पुछे जा सकते हैं इस टाइब के कॉश्चन हमारा फर्स्ट कॉश्चन है की इसके इसके बारे में लिखना होगा और क्या होती है इसके बारे में लिखना होगा और इसके वीडियो चाहिए हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट में जाके आप उसको देख सकते हैं सभी सेरल वाइस सेल टिशू इसके बाद कार्डियक फ्लर्ड वगएरा सिस्टम से चेप्टर वाइस हमने किया गया है कि इसके बाद सेकर्ज कोशिन हो में व्लड डिसक्राइब कंपोजिशन सेल्स का। बडॉट क्या है और और ख्ल कौन हैं इन तिनों के फोर्मेशन के फ्रोसेस पुछे जा सकते हैं इसके बाद explaining details आई वित लेबल डाइग्राम आई क्या होती है और इसके जो लेबल डाइग्राम आई का और इसके लेयर्स उसके parts के बारे में पुछा जा सकता है यह हमारा third question है fourth question है हमारा what is the sorry what you mean by cranial nerve cranial nerve कितने होती हमारी 12 होती है उसके बारे में लिखना है इसके बाद पाच्वा जो question हो है हमारा define joints, types of joints and explained synovial joints joints क्या होता है कितने प्रकार की joints होते हैं और synovial joints है उसके बारे में लिखना और synovial joints कितने प्रकार के वह भी इसके लिखना है तो यह हमारा question no.5 है यह हम बता रहे हैं आपको आपके question बन सकते हैं इसके इंपोर्टेंट questions बन सकते हैं यह सेम इंपोर्टेंट questions समय दीजिए इनको Define cell and tissue with label diagram मतलब cell and tissue क्या होता है और उसके बारे में लिखना है Anatomy Physiologist की और इसका label diagram बनाना और explain about types of tissue और tissue के जो types है उसके बारे में लिखना है 7 question है हमारा explain in details endocrine system endocrine system के बारे मिलतना है क्या होते हैं और कौन-कौन से हर्मोन होते हैं anterior and putative posterior putative gland में से ठीक है What is sense organ sense organ क्या होते हैं इसके बाद अलग से जो question है explain about skin, skin क्या होते हैं और इसके बारे में लिखना epidermis और dermis के बारे में 9th हमारा question है define kidney with label diagram and explain in details parts and function of the kidney nephron हो गया, urethra, urinary bladder जो हो गया उसके बारे में explanation करना तो यह भी long questions के अंदर पूछे जा सकते हैं यह जो skin वाला question है वो six number में छोटे questions में पुछे जा सकते हैं इसके बाद question 10 define CSF fluid CSF fluid के अदो है cerebral spinal fluids and composition of CSF fluid इसका composition लिखना है यह भी आपका short question बन सकते हैं 5 या 6 number का question इसका question 11 हमारा write down the organ of digestive system organ कौन-कौन से होते ही main और accessory organ explain about stomach and parts and details of small intestine की बारे में इसको लिखना है stomach के parts क्या है इनके बारे में question 11 internal reproductive organs of female internal reproductive organs होते females के uterus अगे राव भूगया फिलोपिन ट्यूप अगे राव गई ओविरी अगे राव गई उनके बारे में लिखना इसका हमारा जो 13 question है define nervous system types of brain brain के कितने types होते है वो और difference between seri bram and seri bellam दोनों के वीचे में क्या difference बताना है तो यह जो हमारे important questions for GNM first year students के लिए anatomy and physiology के यदि इन सब के आपको notes चाहिए तो हमारे YouTube चैनल पे available है आप हमारे जो playlist है हमारे जाके anatomy and physiology GNM first year के notes देख सकते हैं हम दिने देख और भी हम वीडियो लाते रहेंगे इसके लिए I hope आपको वीडियो पसंद आयो प्लिस वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को शेर कीजिए और हमारे YouTube चैनल के नए हो तो प्लिस हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए थेंक यू